Hello class, very good evening. आज हम लोग डिस्कस करेंगे Bohr model of atom. Bohr model of atom ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मॉडल है आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर में देखेंगे अगर हम लोग तो रदरफोर्ड की बातों को पूरी तरह से गलत करेगा आपका Bohr model of atom. बहुत सारी बातों को बताएगा, एनर्जी के बारे में बात करेगा Bohr model of atom, radius के बारे में बात करेगा, ऑर्बिट के बारे में बात करेगा। तो बहुत सारी बातें हम लोग Bohr model of atom में करने वाले हैं। हम लोग पढ़ रहे थे development of Bohr model. Development of Bohr model में हमने क्या-क्या बातें बताई आपको। आपको मैंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बताया, आपको मैंने प्लैंक क्वांटम थ्योरी बताई, आपको मैंने स्पेक्ट्रम का कॉन्सेप्ट दिया। ये सारे कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है तो Bohr model of atom आपके लिए बहुत सो सिंपल सो ईजी हो जाएगा। So simple so easy Bohr model of atom को हम लोग समझते हैं और हम लोग उसको क्या करते हैं, नोट करते हैं। उसके लिए आप क्या करिए, फटाफट अपना एक कॉपी निकालिए, एक पेन निकालिए, जो केमिस्ट्री का आप नोट लिखते हो। कॉपी पेन होगा, टेबल पे आराम से, टेबल चेयर लेके आराम से बैठ जाइए, इत्मीनान से लेक्चर को देखिए। जहाँ जो प्रॉब्लम आए आप हमको फ़ोन करके पर्सनली पूछ सकते हो या कमेंट सेक्शन में अगर आप लिख दोगे तो मैं आपको उसको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा जब क्लास आपका ख़त्म हो जाएगा तब। उसका रीज़न है क्योंकि एक बार में दो काम नहीं हो सकता। जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो उसी समय आपको मैं रिप्लाई तुरंत नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरा फ़ोन बिजी है आपको पढ़ाने में, है ना। तो इस तरह से मैं आपको Bohr model of atom पढ़ाऊँगा और आप लोगों को, आप लोगों को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करिए। तो हम लोग पढ़ते हैं Bohr model of atom. Bohr ने जो पहला पॉइंट बताया अपने एटम के रिगार्ड में, जो उसका पहला व्यू था, वो व्यू आपका वो बहुत पुराना है, वही बात इसने भी कही। कहता है कि एटम कंसिस्ट न्यूक्लियाई। इसने बताया, जो पहला पॉइंट हम लोग Bohr model of atom में देखते हैं, वो कहते हैं कि atom consist, atom consist nuclei. जो एटम होगा उसमें क्या होगा आपका, न्यूक्लियाई होगा, न्यूक्लियस होगा। And this nucleus contain proton and neutron. Simple सी बात की, जो बात पहले हो चुकी है, जो रदरफोर्ड ने कही, वही बात आपके नील बोर ने कहा। बोर ने कहा atom consist nuclei and this contain, या दिस मतलब nuclei, this contain, this contain all proton and neutron, and neutron. ये बात पहले भी हो चुकी है कि atom consist nuclei and nuclei consist, nuclei consist all proton and all neutron. तो ये पहला बात जो मैंने आपको बताया, पहला पॉइंट, फाइव पॉइंट के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। फाइव पॉइंट आपके बारे में डिस्कस करेंगे, पांच बातें नील बोर ने बता रखी है, लेकिन वो पांच बातें काफ़ी गंभीर है, काफ़ी अच्छी बातें हैं जो अभी तक किसी ने नहीं बताई थी। लेकिन ये पहला जो पॉइंट हम लोग पढ़ रहे हैं, ये पहला पॉइंट हमको पता था, क्योंकि इस पहले पॉइंट को रदरफोर्ड बहुत पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था। वही बात नील बोर ने भी अपने एक्सपेरिमेंट में करके देखा कि एटम जो होगा, एटम के अंदर न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस में सारे प्रोटॉन होंगे और सारे क्या होंगे आपके न्यूट्रॉन होंगे। उसके बाद हम लोग थर्ड पॉइंट, ये सेकेंड पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। सेकेंड पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट निकल के आता है। नील बोर क्या कहता है सेकेंड पॉइंट में कि around the nucleus of an atom, around the nucleus of an atom electron revolve in fix orbit, electron revolve in fix orbital, electron revolve in fix orbital. तो what is the orbital? Orbital का कॉन्सेप्ट दिया। ऑर्बिटल क्या होता है? Orbital is the three dimensional space, ध्यान से समझिएगा, orbital is a three dimensional space around the nucleus of an atom in which electron present. जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? ऑर्बिटल कहते हैं। एंड ऑर्बिट क्या है? Orbit is the path, orbit is the path at which electron revolve. तो ऑर्बिटल आपका एक प्लेस है जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की पूरी प्रोबेबिलिटी है, संभावना है। और ऑर्बिट आपका एक रास्ता है, एक पाथ है जिस पे इलेक्ट्रॉन आपका क्या करता है, रिवॉल्व करता है। तो ये बात आपको अच्छी तरह से समझ में आनी चाहिए। ऑर्बिटल, जैसे सिंपल मैं बात करता हूँ कि आप कहाँ पाए जा सकते हो, तो आप सुल्तानपुर में पाए जा सकते हो, सुल्तान में पाए जा, सुल्तानपुर में पाए जा सकते हो। सुल्तानपुर आपका एक प्लेस है जहां आपके पाए जाने की पूरी संभावना है। या मैं कहता हूं कि इंडिया एक जगह है जहां आपके पाए जाने की पूरी संभावना है। लेकिन अगर मैं कहूँगा कि आप इंडिया से ऑस्ट्रेलिया या इंडिया से आप इंडिया में सुल्तानपुर से आप दिल्ली जाना चाहते हो, तो सुल्तानपुर से दिल्ली जाने का एक रास्ता होगा, उसको हम ऑर्बिट कहेंगे और ये पूरा इंडिया आपका ऑर्बिटल कहलाएगा। उसी तरह से एटम के चारों तरफ जो स्पेस होगा जिसमें इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी होगी उसको हम ऑर्बिटल कहेंगे। उसको हम लोग क्या कहेंगे? ऑर्बिटल कहेंगे। और जिस, जिस पाथ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेगा उसको हम लोग क्या कहते हैं? ऑर्बिट कहते हैं। तो सेकंड पॉइंट आपका नील बोर क्या कहता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहता है कि electron revolve around the nucleus, in fix orbit with fix radius and associate with fix energy. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात बताई। उन्होंने उसने कहा कि electron revolve around the nucleus of an atom with fix orbit, मतलब इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिट फिक्स होगा। इलेक्ट्रॉन कभी ऑर्बिट को छोड़ के जा तो सकता है, लेकिन जनरली इलेक्ट्रॉन अपने ही ऑर्बिट में क्या करेगा, रिवॉल्व करेगा, एक ही जिस रास्ते पे जा रहा उसी रास्ते पे जाएगा। जैसे मेरा पूरा अर्थ एक आपके एक ऑर्बिट पे है, अर्थ का एक ऑर्बिट है, उसी पाथ पे आपका अर्थ आपका 24 आवर में अपने एक्सिस पे क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, वो किसी से कोलाइड नहीं कर रहा, किसी दूसरे से टकरा नहीं रहा है। उसी तरह से इलेक्ट्रॉन आपका होगा, electron revolve around the nucleus of an atom with fix orbit with fix radius and associated with fix energy. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि अभी तक किसी ने ऐसी बात नहीं करी थी। अभी तक हमने केवल बात कर रखी थी कि जो इलेक्ट्रॉन होगा, जो इलेक्ट्रॉन होगा वो न्यूक्लियस के चारों तरफ होगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन कहाँ होगा? इलेक्ट्रॉन आपका एक फिक्स ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा होगा, इलेक्ट्रॉन की एक फिक्स रेडियस होगी, इलेक्ट्रॉन एक फिक्स एनर्जी से एसोसिएट कर रहा होगा। ये तीन इंपॉर्टेंट बात आपके सेकेंड पॉइंट में नील बोर ने बता रखा है। It's very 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 important point. जो पहली पॉइंट बता, थर्ड पॉइंट में बता रखा है कि electron revolve around the nucleus. अगर हम बात करेंगे तो कहेंगे electron revolve around the nucleus, around the nucleus of an atom, an atom with, with यहां से पॉइंट सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, विथ फिक्स रेडियस, यहां से लिखता हूं मैं, देखिए भाई, with fix radius, fix orbit and associated with fix energy. मतलब जिस ऑर्बिट पे इलेक्ट्रॉन होगा उसका न्यूक्लियस के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसको हम रेडियस कहते हैं, वो फिक्स होगा। हम रेडियस फाइंड कर सकते हैं, रेडियस को अच्छी तरह से फाइंड कर सकते हैं, एनर्जी को फाइंड कर सकते हैं, ऑर्बिट को फाइंड कर सकते हैं, ऑर्बिटल को फाइंड कर सकते हैं। Orbital is the three dimensional space around the nucleus in which probability to having electron is called orbital and orbit is the path at which electron revolve. एकदम बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बेटा कि ऑर्बिटल कहाँ टर्म आता है, ऑर्बिट कहाँ टर्म आता है। ऑर्बिट मीन्स पाथ जिस पे इलेक्ट्रॉन चलेगा। ऑर्बिटल एक प्लेस है, ऑर्बिटल एक जगह है जिसमें इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना है। वो ऑर्बिटल वो जगह कौन सी है? वो जगह है न्यूक्लियस के सराउंडिंग।
एटम में न्यूक्लियस के सराउंडिंग। तो कहा कि electron revolve around the nucleus with fix orbit, fix radius, fix associate with fix energy. तो जो इलेक्ट्रॉन होगा उसका ऑर्बिट फिक्स होगा, उसकी रेडियस फिक्स होगी, उसकी एनर्जी फिक्स होगी, सारी बातें फिक्स होगी। जैसे, जैसे अगर हम कहते हैं कि ये हमारा कोई एटम का न्यूक्लियस है, this is the nucleus, it is very small, और ये आपका पहला ऑर्बिटल है, फर्स्ट ऑर्बिटल, जिसको एन इक्वल टू वन कहते हैं। इसका ये रेडियस है आर वन, इसमें जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ उसका रेडियस है आर वन। ये आपका N equal to two, N equal to two है। ये दूसरा आपका सेल जिसको सेल कहते हैं, ये रेडियस जिसको हम लोग क्या कहेंगे are to. इसी तरह से अगर हम थ्री लेंगे, थर्ड सेल की बात करेंगे, तो यहाँ से देखेंगे यहाँ आपका रेडियस क्या हो जाएगा आर थ्री। इस तरह से इस इलेक्ट्रॉन का रेडियस आर थ्री, इस इलेक्ट्रॉन के रेडियस are to, इस इलेक्ट्रॉन के रेडियस आर वन. तो जिसका रेडियस आर वन, इसकी अपनी कुछ एनर्जी एसोसिएट होगी, इसकी कुछ अपनी एनर्जी एसोसिएट होगी, इसकी कुछ अपनी एनर्जी एसोसिएट होगी। तो इस इलेक्ट्रॉन का पाथ, इस इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिट अलग होगा, जिस पाथ पे चल रहा है इस पे दूसरा इलेक्ट्रॉन नहीं जा सकता। ये इलेक्ट्रॉन जिस पाथ पे चल रहा है ये आपका पहला इलेक्ट्रॉन उस पर नहीं जा सकता है। ये इलेक्ट्रॉन जिस पाथ पे चल रहा है उस पाथ पे आपका पहला दूसरा दोनों इलेक्ट्रॉन नहीं जा सकता है। तो हम लोग क्या कह सकते हैं कि हम लोग ये कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है और ये जो जगह है, स्पेस है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑर्बिटल कहते हैं। तो this is the three dimensional space around the nucleus of an atom in which probability to having electron is called orbital and the path at which electron revolve is called orbit. जिस पाथ पे इलेक्ट्रॉन चलेगा उस पाथ को हम लोग ऑर्बिट कहते हैं, और जो स्पेस होता है थ्री डायमेंशनल उसको ऑर्बिटल कहते हैं। बहुत बहुत सिंपल सी बात मैंने आपको क्या कर रखी है, बता रखी है, होपफुली आपको ये बात समझ में आई होगी। और अगर जो एनर्जी इसकी होगी उससे अलग एनर्जी इसकी होगी, उससे अलग एनर्जी इसकी होगी, सारे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। इस पूरे मॉडल का एक ही ड्रॉबैक क्या है कि नील बोर ने जो भी एक्सपेरिमेंट किया था वो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम पे ही कर रखा था। तो ये हम नहीं कह सकते अभी फ़िलहाल, अभी दूसरे पॉइंट पे ये बात नहीं कह सकते, दूसरे पॉइंट पे ये बात बिल्कुल नहीं कर सकते कि जो आपका सारे एटम के लिए क्या यही बात होगी। आगे चल के मैं इसको रिवील करूंगा, आगे चल के इसके बारे में बताऊंगा आपको कि, कि ये, ये आपका सारे एटम के लिए अप्लीकेबल है या नहीं है, या हम लगा सकते हैं नहीं लगा सकते हैं। बट नील बोर की कही गई बातें, आपकी सारी बातें लगभग लगभग सही साबित होगी आगे चल के, ठीक है। तो नील बोर काफ़ी अच्छी अच्छी बातें बता रखा है। तो ये जो आपका सेकंड पॉइंट है होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। तो ये मैं यहाँ नीचे जो है इसको मैं मिटाता हूँ और एक और कॉन्सेप्ट को बताता हूँ। थर्ड पॉइंट को जाने से पहले एक बात और हम लोग समझते हैं। थर्ड पॉइंट को जाने से पहले एक बात हम लोग ये समझते हैं कि ये एटम का न्यूक्लियस है। आपको कोई डाउट है, ये एटम का न्यूक्लियस है जिसमें प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है।
इसके चारों तरफ आपका सेल है, तो मैंने एक ऐसे बड़ा सा सेल बना दिया और सेंटर में मैंने न्यूक्लियस को बना दिया इस तरह से, like this, this is nucleus, और एक सेल बना दिया जहां मैंने इलेक्ट्रॉन रखा। इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच के डिस्टेंस को हम आर कहेंगे। इलेक्ट्रॉन का कुछ मास होगा जिसको हम लोग एम लिख दे रहे हैं, एम। इलेक्ट्रॉन की कुछ वेलोसिटी होगी जिसको हम लोग वी कहते हैं, जो फिक्स है। इलेक्ट्रॉन का मास फिक्स है। किसी सेल में, किसी सेल में, किसी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन का वेलोसिटी फिक्स है। उस सेल का न्यूक्लियस के बीच का जो रेडियस फिक्स है। तो अगर आपका ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ऐसे रिवॉल्व करेगा अराउंड द न्यूक्लियस, तो इस इलेक्ट्रॉन का एक एंगुलर मोमेंटम होगा। क्या होगा आपका? एंगुलर मोमेंटम होगा, क्योंकि रेडियस के साथ एंगुलर मोमेंटम भी आना है। तो अगर हम कहते हैं angular momentum of this electron, angular momentum of this electron, तो आपको पता है एंगुलर मोमेंटम इक्वल टू होगा M V R. This is the angular momentum. Angular momentum of this electron equal to M V R. तो जो थर्ड पॉइंट आपका नील बोर ने बता रखा है, थर्ड पॉइंट अपने एक्सपेरिमेंट से नील बोर ने उसको ऑब्जर्व कर रखा है। थर्ड पॉइंट पे मैं डबल टिक करता हूँ। डबल टिक इसलिए करता हूँ क्योंकि थर्ड पॉइंट को नील बोर ने तो बताया तो, लेकिन इस थर्ड पॉइंट को नील बोर ने एक्सप्लेन नहीं कर पाया, उसको प्रूव नहीं कर पाया। जो इक्वेशन बताई, जो थ्योरी बताई, जो कॉन्सेप्ट बताई, वो प्रूव नहीं कर पाया। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग जब कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं तो एक्सपेरिमेंट में कुछ ऐसी बातें ऑब्जर्व कर लेते हैं हम लोग कि जिसको हम एक्सप्लेन नहीं कर पाते, लेकिन ऑब्जर्वेशन तो है ही है। और साइंस में जिसको जो बात हमने देखी है, जो हमने ऑब्जर्व करी है, जो हमने एक्सपेरिमेंटली प्रूव करी है, वो तो कहीं ना कहीं होगी ना आपका। तो जो थर्ड पॉइंट है उसको मैं डबल टिक करता हूँ। डबल टिक इसलिए क्योंकि कभी-कभी पूछा जाता है कि आपका वो नील बोर की कौन सा, कौन सा पोस्टुलेट है जिसको नील बोर ने बताया तो बट उसको प्रूव नहीं कर पाया, एक्सप्लेन नहीं कर पाया, तो एंगुलर मोमेंटम वाली बात को उसने प्रूव नहीं कर पाया है। आगे चल के इसी, इसी बात को, आगे चल के इसी पॉइंट को प्रूव करने वाले साइंटिस्ट का नाम होगा एल्बर्ट आइंस्टीन। एल्बर्ट आइंस्टीन आगे चल के इस थर्ड पॉइंट को प्रूव करेगा, लेकिन थर्ड पॉइंट बताया कौन? नील बोर। और इसको प्रूव कौन करेगा? एल्बर्ट आइंस्टीन। ये बात हमारे दिमाग में होनी चाहिए। नील बोर ने अपने पूरे एक्सपेरिमेंट में इस बात को ऑब्जर्व कर रखा था, बट इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे रखा था। उसने कहा कि angular momentum of this moving electron, angular momentum of this moving electron is integral multiple of N H upon two pi. ये बात बताई। इसका क्या मतलब निकल के आता है आगे चल के हम लोग देखेंगे। फिलहाल इस पॉइंट पे हम डबल टिक कर रहे हैं। इसने बताया angular momentum of moving electron, क्या बताया? Angular momentum of moving electron is Integral multiple of N H upon two pi. Note कर लो पहले इसको, फिर मैं बताता हूँ। तो हमने क्या बात की बेटा, हमने कहा angular momentum of moving electron, angular momentum of moving electron is integral multiple of N H upon two pi. N H upon two pi integral multiple. और ये बात नील बोर ने बताई तो, क्योंकि नील बोर ने अपने एक्सपेरिमेंट में इसको ऑब्जर्व कर रखा है, बट इस बात को पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं कर पाया है, जिसको मैंने कहा कि मैं आगे चल के आपको बताऊंगा, इसको एल्बर्ट आइंस्टीन ने बताया। तो थर्ड पॉइंट हम लोग यहाँ लिखते हैं। थर्ड पॉइंट क्या लिखते हैं, थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट लिखते हैं कि angular momentum of this moving electron, angular, angular momentum of moving electron, moving electron is integral multiple of h upon 2 pi. H upon 2 pi को h cross भी कहा जाता है, लाइक this, इस तरह से बनाया जाता है h cross. तो इसको अगर हम फॉर्मुलेट करके लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, इस तरह से लिखेंगे। हम लोग लिखेंगे M B R equal to N H upon two pi. This is the third equation observe by Niels Bohr but explain by Albert Einstein. Niels Bohr ने इसको ऑब्जर्व करके रखा है बट नील बोर इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया। तो ये आपका M B R equal to N H upon two pi, और एच अपॉन टू पाई को हम लोग क्या कहते हैं, एच अपॉन टू पाई को एच क्रॉस कहते हैं। तो कहीं कहीं आपका ऐसा भी लिखा रहता है M B R equal to N H cross, तो ये भी बात वही है, H cross equal to H upon two pi. और एच की वैल्यू आपको पता है, एच आपका प्लैंक कांस्टेंट है। तो आप ऐसे सोचिए कि अगर हम प्लैंक क्वांटम थ्योरी नहीं बताते तो प्लैंक कांस्टेंट कहाँ से समझ में आता? प्लैंक कांस्टेंट नहीं समझ में आता ना आपको। अब इस प्लैंक एच, इसको प्लैंक कांस्टेंट जिसकी value six point six into ten to power minus thirty four joule into second, जो आपने पढ़ रखा है, किसकी वैल्यू, प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू को आपने फाइंड किया था प्लैंक क्वांटम थ्योरी में। तो ये तीन पॉइंट आपको होपफुली अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। थ्री पॉइंट मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, एक भी पॉइंट आपको किसी भी इंस्टेंट पे कभी भी गलत नहीं होना चाहिए। जो पहला पॉइंट उसने कहा वो पुराना ही बात है। ये पहले पॉइंट कहा atom consist nuclei, atom consist nucleus and in the nucleus all the proton and neutron present, simple. लेकिन जो दूसरी बात बताई वो बात अभी तक किसी ने नहीं बता रखी थी। इन्होंने कहा कि electron revolve around the nucleus in fix orbit.
fix radius and associate with fix energy. तो ये fix orbit, fix radius, fix energy हम आगे चल के फाइंड करेंगे, इन्हीं के एक्सपेरिमेंट को यूज़ करके फाइंड करेंगे। और जो थर्ड पॉइंट बताई वो आपका, इसने कहा कि जो मूविंग इलेक्ट्रॉन होगा उसका कुछ एंगुलर मोमेंटम होगा, और जो एंगुलर मोमेंटम होगा वो इंटीग्रल मल्टीपल होगा एच अपॉन टू पाई पे। और एक इक्वेशन दिया जिसको M B R equal to N H upon two pi कहते हैं। ये कैसे आया, कहाँ से आया, कब आया, मैं आपको हंड्रेड परसेंट एक्सप्लेन करूँगा जब ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन के लिए आपके एन सी ई आर टी जो टेक्स्ट बुक है उसमें आपका एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी दे रखा है, मैं उसको भी सॉल्व कराऊंगा और इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो होपफुली आपको ये सारी बातें समझ में आई हैं, आप इसको प्लीज़ नोट डाउन कर लें। अब आपने इसको नोट कर लिया होगा तो मैं इसको मिटाता हूँ और दो पॉइंट और इससे रिलेटेड दे गए हैं। इस तरह से बताने के बाद फाइव पॉइंट में आपका पूरा नील बोर कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। ये M B R equal to N H upon two pi मैं एक बार फिर से बता देता हूँ आपको। इसमें क्या है, एन की वैल्यू क्या है। जैसे एंगुलर मोमेंटम है, मैं कहता हूँ M B R equal to N H upon two pi. अगर मैं कहता हूँ कि N equal to one, N equal to one, तो एन इक्वल टू वन का मतलब सिंपल समझ में आ गया। एन इक्वल टू वन मतलब फर्स्ट ऑर्बिटल या सेल, जिसको के कहते हैं, ये आपको पता ही है, नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ रखा था। नंबर ऑफ, ये पढ़ रखा था, number of electron in shell equal to two N square. याद आया कुछ आपको बात? ये बात कुछ याद आई कि नहीं याद आई? याद आई ये बात? याद आया? Number of electron in the shell equal to two N square. अगर हम पहले shell N equal to one की बात करेंगे तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं देख लीजिए। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पहले सेल में कितने जाएंगे, टू इंटू वन का स्क्वायर, मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं, मिनिमम वन। अगर हम इस, इसको दूसरे की बात करेंगे, आप इसके लिए जब एंगुलर मोमेंटम फाइंड करेंगे, ये आपके पहले ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन होंगे उसका अगर हम एंगुलर मोमेंटम फाइंड करेंगे तो उसका एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होगा M B R equal to N की जगह one into H upon two pi. तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, M B R equal to H upon two pi. ये वैल्यू आएगी कि नहीं आएगी? और आपको पता है कि एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू फाइंड की जा सकती है। पहले सेल, पहले सेल के इलेक्ट्रॉन की एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड कर सकते हैं, मैं करके दिखाता हूं आपको। एंगुलर मोमेंटम जिसको जे से डिनोट करते हैं, एम बी आर को हम लोग जे लिख सकते हैं। जे इक्वल टू आपका क्या होगा, एच की वैल्यू कितनी है, six point six seven into ten to power minus thirty four joule into second. और आपको पता है we to आपका कांस्टेंट है और थ्री पॉइंट वन फोर ये आपका कांस्टेंट है। अब आप इसको सॉल्व करके एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू को क्या कर सकते हो, फाइंड आउट कर सकते हो।
करा जा सकता है, नहीं करा जा सकता है? एन की वैल्यू वन रखने पे पहले सेल के बारे में बताओ, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? कैलकुलेट करा जा सकता है। पहले सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होंगे उसकी वैल्यू को फाइंड किया जा सकता है टू एन स्क्वायर से। ये पुरानी बात है, नील बोर ने ही बता रखी है, तो मैं यहाँ आपके थर्ड पॉइंट में इसको और इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। Number of electron in the cell formula आपका क्या निकल के आया, इक्वल टू आएगा आपका टू एन स्क्वायर। तो इस तरह से आप एंगुलर मोमेंटम फाइंड कर सकते हो। पहले सेल में इलेक्ट्रॉन के एंगुलर मोमेंटम को आसानी से हम क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। अब अगर हम दूसरे सेल की बात करेंगे, इसी तरह से दूसरे सेल की भी हम पता लगा सकते हैं। दूसरे सेल का पता लगाएंगे तो फॉर्मूला आपका वही है, सेकेंड सेल का भी हम पता लगा सकते हैं। दूसरे सेल के इलेक्ट्रॉन के एंगुलर मोमेंटम को बहुत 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 आसानी से क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या है देख लीजिए। अगर हम कहते हैं कि सेल आपका क्या है, सेल सेकेंड है, तो एन इक्वल टू टू हो जाएगा। के के बाद दूसरा आएगा एल आएगा। अगर इसमें हम लोग कहते हैं कि फाइंड करते हैं number of electron in L cell, L cell के लिए फॉर्मूला टू एन स्क्वायर तो सबके लिए होगा, लेकिन एन की वैल्यू यहाँ क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, तो टू इंटू टू का स्क्वायर हो जाएगा, टू टू जा four into two eight electron. मतलब दूसरे सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आने वाले हैं, सेकेंड सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आने वाले हैं, सेकेंड सेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन आने वाले हैं। इसको नील बोर ने बहुत पहले ही बताया था। अब इस सेकेंड सेल के इलेक्ट्रॉन के एंगुलर मोमेंटम को अगर हम फाइंड करेंगे तो बहुत आसानी से फाइंड कर सकते हैं बाय यूजिंग this equation. कैसे, देखिए फॉर्मूला है एम वी आर, जिसको हम जे कहते हैं angular momentum, and this angular momentum equal to N H upon two pi. N की जगह टू हो जाएगा, एच की जगह six point six seven into ten to power minus thirty four, two into three point one four, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा। थ्री पॉइंट वन फोर से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो थ्री टू जा लगभग लगभग इसका आंसर आ जाएगा टू, टू पॉइंट आपका something two point two into ten to power minus thirty four joule into second. And this answer, ये आपका आंसर लगभग लगभग निकल के आ जाएगा। तो इस तरह से हम सारी वैल्यू को क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। तीसरे के लिए यहाँ आप अगर थर्ड सेल की बात करेंगे तो यहाँ थ्री हो जाएगा, फोर्थ सेल की बात करेंगे तो यहाँ फोर हो जाएगा, फिफ्थ सेल की बात करेंगे तो यहाँ फाइव हो जाएगा। इस तरह से हम किसी भी सेल के इलेक्ट्रॉन के एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू थर्ड इक्वेशन से क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। इस थर्ड इक्वेशन को बताने वाला कौन, इस थर्ड इक्वेशन को बताने वाला नील बोर, बट इसको एक्सप्लेन करेंगे हम आगे चल के, क्योंकि इसको एक्सप्लेन नील बोर नहीं कर पाया था, इसको एक्सप्लेन करने वाला अल्बर्ट आइंस्टीन। ये आपका थर्ड पॉइंट एक्सेप्शन कहीं ना कहीं होगा नील बोर का, क्योंकि नील बोर ने ऑब्जर्व तो किया था बट इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं था, ठीक है ना। तो ये थर्ड पॉइंट आपको होपफुली समझ में आया। फोर्थ पॉइंट को हम लोग ध्यान से समझते हैं। फोर्थ पॉइंट ये कहता है electron can make transit. Transit मतलब समझते हो, movement from one place to another place. Very very important point. Electron can make transit Electron can make transit from lower energy level to higher energy level by absorption of energy. अगर मैं कहता हूं I also can make transit from this place to that place, how? अगर मैं कहता हूं कि ये जो जहां भी मैं हूं या जहां आप पढ़ रहे हो, अगर उसकी एनर्जी कम है और आपको हायर एनर्जी लेवल पे जाना है, तो आपको हायर एनर्जी लेवल पे जाने के लिए आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी सोर्स से एनर्जी को क्या करना पड़ेगा, एब्जॉर्ब करना पड़ेगा। तो नील बोर ने वही बात कही कि इलेक्ट्रॉन कैन मेक ट्रांजिट, मतलब भैया एकदम ध्यान से समझिए, एटम में तीन लोग, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आपके, आपके साथ पूरी दोस्ती निभाएंगे, वफा निभाएंगे, बट इलेक्ट्रॉन आपका पूरी तरह से बेवफा है, ऐसा पार्टिकल है। इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से बेवफा है, उसकी एनर्जी फिक्स है, रेडियस फिक्स है, ऑर्बिटल फिक्स है, सब कुछ फिक्स है, but it can make transit. It can make transit from low energy level to high energy level by absorption of energy, and this is called, and this is called excitation. This is called excitation. तो ये मैं आपको समझाता हूँ, electron can make transit, this is the fourth point. ये फोर्थ पॉइंट कह रहा है कि electron can make transit, electron can make transit from lower energy level, from lower energy level to higher energy level by absorption, by absorption of energy is known as excitation. इसको हम लोग क्या कहते हैं? This is called excitation. It's very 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 simple. अगर मैं कहता हूं कि मेरे पास कोई एटम है, उस एटम का ये न्यूक्लियस है और ये एटम का पहला सेल, ये एटम का दूसरा सेल, ये इलेक्ट्रॉन है एटम का, ये लोअर एनर्जी लेवल, ये हायर एनर्जी लेवल। न्यूक्लियस के पास जो सेल रहता है उसकी एनर्जी कम, न्यूक्लियस से जो दूर जाता है उसकी एनर्जी ज़्यादा। क्यों, कैसे, कहाँ, मैं अभी आगे चल के इसको प्रूव करके बताऊंगा। और इसको प्रूव करने वाला कोई और नहीं है, इसको प्रूव करने वाला नील बोर ही है।
तो जो ये इलेक्ट्रॉन है, this electron can make transit, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रांजिट कर सकता है, बट इस इलेक्ट्रॉन को कहीं ना कहीं किसी ना किसी सोर्स से एनर्जी को क्या करना पड़ेगा, एब्जॉर्ब करेगा। ये एनर्जी को क्या करने वाला है, it can absorb some amount of energy, then it can make transit. अगर मैं कहता हूँ यहाँ जाना है तो it can make transit from this place to this place. यहाँ से यहाँ इलेक्ट्रॉन जा सकता है। लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल पे electron can transit by absorption of energy, and this is called, this is called excitation. इसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्साइटेशन कहते हैं। तो हमने फोर्थ पॉइंट में बताया electron can make transit from lower energy level to higher energy level, lower energy level to higher energy level by absorption of energy, and this is called excitation. तो तुरंत आपके दिमाग में एक दूसरा बात भी आ रहा होगा। अगर जिस तरह से मैं सोच रहा हूँ, जिस तरह से नील बोर सोच रहा था, जिस तरह से आप अगर ध्यान से पढ़ रहे होगे, लेक्चर को बढ़िया से नोट कर रहे होगे, कॉपी में नोट्स बना रहे होगे, एकदम कंसंट्रेट होके दिमाग लगा के पूरी बात सुन रहे होगे, तो आपके दिमाग में एक बात और आ रहा होगा, हंड्रेड परसेंट एक बात और आ रहा है। जब आप सीढ़ी चढ़ के छत पर जा सकते हो तो छत से नीचे भी आ सकते हो। आ सकते हो कि नहीं आ सकते? जब जाने का रास्ता आपको मिल गया तो आने का रास्ता हंड्रेड परसेंट मिलेगा। जब आप लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी लेवल में एनर्जी को एब्जॉर्ब करके जा रहे हो, उसको एक्साइटेशन कहेंगे। तो हायर एनर्जी लेवल से इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी लेवल पे भी आ सकता है, और हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल पे जब इलेक्ट्रॉन आएगा तो अभी इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं करेगा, इलेक्ट्रॉन रेडिएट सम एनर्जी, क्योंकि लोअर ऑर्बिट से अगर हायर ऑर्बिट पे आ रहा है, हायर से लोअर आ रहा है। अंबानी आपके घर में रहने आ रहे हैं, आपके साथ खाने आ रहे हैं, आपके रूम में रहने आ रहे हैं, तो उनको भी आपके लेवल पे आना पड़ेगा, और आप, आपके लेवल पे आने के लिए उनको भी अपनी सारी एनर्जी को आपके लेवल पे लाना पड़ेगा, सारी एनर्जी को लुटाना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, electron can make transit if lower energy level to higher energy level by absorption of energy, this process is called excitation. तो हम ये भी कह सकते हैं electron can also make transit from higher energy level to lower energy level, from make transit from higher energy level to lower energy level by radiation of energy, by radiation of energy, and this is not called excitation, this is called, this is called de-excitation. इसको हम लोग क्या कहेंगे, डी एक्साइटेशन कहते हैं। मैं इसको फिर से नोट करके लिखता हूँ, आपको बताता हूँ। फिफ्थ पॉइंट आपको बताता हूँ, फाइव पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट ध्यान से देखिए।
Electron can also make transit from higher energy, higher energy level to lower energy level by radiation of energy. This is known as de-excitation. इसको हम लोग क्या कहते हैं? This is called de-excitation. Electron can also make transit from higher energy level to lower energy level, but this electron not absorb energy, this electron can radiate energy. This electron can radiate energy. जैसे अगर मैं कहता हूँ ये मेरे एटम का एक न्यूक्लियस है, ये पहला सेल, ये दूसरा सेल, ये तीसरा सेल और ये वाला इलेक्ट्रॉन है। इस इलेक्ट्रॉन को हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल पे आना है। अब आपसे कहा जाए this electron can move from higher energy level to lower energy level. अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आता है, if this electron transit from this place to this place, then this electron can radiate energy. और इसको हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ आपका रेडिएशन होगा इन टर्म ऑफ फोटॉन, जिसको एच न्यू कहा जाता है। तो यहाँ कुछ रेडिएशन होगा and this is called de excitation. इसको हम लोग क्या कहते हैं, this is called de excitation. तो मैंने 5 पॉइंट बताया है, ज़्यादा पॉइंट नहीं बताया है। और पांचों पॉइंट आपको कुछ इस तरह से तैयार होना चाहिए कि अगर आपको रात को 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, आज के 20 साल बाद भी कोई आपसे नील बोर मॉडल कहे तो आपको एक लाइन में 5 पॉइंट को बता देना है, और जिसमें बताना है कि थर्ड पॉइंट जो आपका एंगुलर मोमेंटम से रिलेटेड है, उस पॉइंट को नील बोर ने देखा तो अपने हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, जो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम आगे चल के पढ़ेंगे, जो हम लोग और डिटेल में जानेंगे, जो ऑब्जर्वेशन देखेंगे, उसमें ऑब्जर्व तो किया बट उसको प्रूव नहीं कर पाया। उसको प्रूव कोई और करेगा, जिसको हम लोग एल्बर्ट आइंस्टीन के नाम से जानते हैं, नाम से सुना होगा आपने इसका। तो 5 पॉइंट क्या है, मैं फिर से समराइज कर देता हूँ, रिवाइज कर देता हूँ। पहला पॉइंट क्या है कि एटम कंसिस्ट न्यूक्लियाई। तो इसमें कौन सी नई बात बता दी भैया, इधर रदरफोर्ड भी बताया है, एटम कंसिस्ट न्यूक्लियाई।
And in the nuclei all proton and neutron present. ये बात पहले रदरफोर्ड ने बताई थी। रदरफोर्ड ने कहा था कि electron revolve around the nucleus of the atom and radiate some energy. तो सबने कहा भैया electron radiate some energy, then electron loss all the energy and fall in the nucleus, atom will destroy. इसी बात को तो नील बोर ने कहा। नील बोर ने कहा भाई एकदम करेक्ट है कि electron revolve around the nucleus, electron revolve around the nucleus in fix orbit, ये बात किसी ने नहीं बताई थी। विथ फिक्स रेडियस, ये बात किसी ने नहीं बताई थी। With associated with fix energy, तो जो कुछ भी उसकी एनर्जी है, whatever energy of electron, it can never loss. वो एनर्जी कभी लॉस नहीं कर रहा, वो एनर्जी एसोसिएट है, फिक्स है, कांस्टेंट है। तो घूम रहा, चक्कर लगा रहा, चक्कर लगा रहा, बट अपनी एनर्जी का लॉस नहीं कर रहा है। तो थर्ड पॉइंट क्या बताई, अगर कोई भी मूविंग, कोई भी पार्टिकल जो इसका मास एम हो, वेलोसिटी we हो और रेडियस सर्कुलर पाथ are में घूम रहा है, तो उस इलेक्ट्रॉन का हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ एंगुलर मोमेंटम होगा। उस एंगुलर मोमेंटम को नील बोर ने कहा कि angular momentum of this moving electron is M B R equal to H upon two pi. H upon two pi को हम एच क्रॉस भी कहते हैं। और जहां N H upon two pi आपने लिखा है, N equal to number of shell, तो हर एक सेल के हर एक इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम आज फाइंड कर सकते हो आसानी से। एन इक्वल टू वन करेंगे तो M B R equal to H upon two pi, N equal to two करोगे तो M B R equal to two H upon two pi, जहाँ टू टू कैंसिल हो जाएगा, H upon two pi, H upon pi हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारी बातों को हम आप क्या कर सकते हैं, सीख सकते हैं। बट ये एंगुलर मोमेंटम वाला पॉइंट अभी भी क्या है आपका डिस्कशन वाला पॉइंट है। क्यों? क्योंकि इसका अभी मैंने ये बताया नहीं आया कहाँ से, ये आया कहाँ से नील बोर को भी नहीं पता, बट नील बोर ने इसको ऑब्जर्व करके बता दिया था, बस बात खत्म। फोर्थ पॉइंट क्या कहता है कि electron can make transit. Electron भैया कहीं भी जा सकता, <coughs> इलेक्ट्रॉन फ्री है। From lower energy level to higher energy level, from lower energy level to higher energy level. तो अगर lower energy level to higher energy level जाना पड़ेगा तो एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी कुछ एनर्जी। जैसे आज के डेट में आप क्लास इलेवन में पढ़ रहे हो, आपका टारगेट है कि मुझको neet क्वालिफाई करना, मुझको आईएएस बनना है, तो you can, you can absorb some energy, you can absorb some education. तो आपको एब्जॉर्ब करना पड़ेगा। इसी तरह से एब्जॉर्ब करके लोअर से हायर जाना है hundred percent, and that is called excitation. उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्साइटेशन कहते हैं।
तो फिफ्थ पॉइंट में कह रहा कि भैया आप पहुंच तो गए हो, आप डीएम बन तो गए हो, फिर से आम आदमी बनना बड़ा आसान है। आप कुछ ऐसा गलत काम कर दो कि मुंह दिखाने लायक न रहो, सरकार आपको वहाँ से सस्पेंड कर दे, आपकी एनर्जी सीधा सीधा जीरो हो जाएगी। तो you can also make transit from higher energy level to lower energy level, but higher से लोअर आने में के लिए आपको जो कुछ भी आपने लिया है उसको आपको त्यागना पड़ेगा। तो electron can make also transit from higher energy level to lower energy level, but in this process there is a no absorption of energy, there is a radiation of some energy in form of energy packet, जिसको प्लैंक ने कहा था, एनर्जी पैकेट कहा था। तो एच न्यू जो आपने यहाँ देखा है, तो अगर प्लैंक क्वांटम थ्योरी नहीं पढ़े होते तो ये एनर्जी पैकेट कैसे समझ में आता। तो इसीलिए मैंने प्लैंक क्वांटम थ्योरी पहले ही बता दिया था। तो एनर्जी क्या हो रही है आपकी, रेडिएट हो रही है, और that is called de excitation. यहाँ आपने देखा, तो इसको नोट कर लो, आप नोट कर लो, है ना, नोट कर चुके आप। तो आज मैं बस इतना ही आपको पढ़ाऊंगा। कल आपका नील बोर का पार्ट टू, परसों नील बोर का पार्ट थ्री, तो आपका उसके नेक्स्ट डे नील बोर का पार्ट फोर, चार पार्ट में नील बोर का कॉन्सेप्ट बताऊंगा। और मैंने कहा था जिस दिन नील बोर ख़त्म उस दिन चैप्टर सत्तर अस्सी परसेंट ख़त्म हो गया। तो चैप्टर में और कुछ विशेष बात रह नहीं जाएगा, थोड़ी थोड़ी बातें और हैं। तो सेल का कॉन्सेप्ट नील बोर नहीं दिया था, टू एन स्क्वायर जो आपके के इलेवन आप पढ़ते हो, तो ये बात थर्ड पॉइंट में मैंने आपको एक्सप्लेन करके बता दिया था। तो आज की क्लास बस इतनी है, कल फिर मिलेंगे same time same place same channel. और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और जो जिसने क्लास नहीं अटेंड किया है अभी लाइव के बाद तुरंत हमारा लेक्चर ये पब्लिश हो जाएगा, अपने दोस्तों में अपने जानने वालों में शेयर करो और सब लोग इसको आके पढ़ो। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।